नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए द्वंद्व उपन्यास का नौवां अध्याय, लेखिका sudha murthy. इसके पहले के अध्याय आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। मुकेश को लगा जैसे सोनिया से मिले कई युग बीत गए। हवाई जहाज से उसे देखने पर एक तरफ खुशी भी हुई, अभी तो यह सिर्फ मेरी है, कल किसने देखा, पर इसे वह बात बताऊं कैसे, शुरू कैसे करूं। सोनिया को देखते ही सारे सवाल गायब हो गए। कार में मुकेश चुपचाप बैठा था। सोनिया ही बोलने लगी, पिताजी ने साठ साल की जिंदगी बिताई, अपने पीछे कोई जिम्मेदारी बाकी नहीं चढ़ी, छोड़िए अच्छी मौत मरे। पिताजी ने कष्ट रहित मृत्यु और अवलंबन रहित जीवन दोनों पाए। यह सब सोचकर आपको धैर्य रखना चाहिए, इतना दुखी होना सही नहीं। दुख उसका नहीं है, मुझे तो दूसरी ही समस्याएं सता रही हैं, मुकेश ने जवाब दिया। घर पहले जैसा ही है, सोनिया भी वैसी ही है, सिर्फ बदला है तो मुकेश। पिछले दो तीन हफ्ते में उसे जो चोट पहुंची है उससे अभी सचेत नहीं हो पाया, उसे अपने पर ही काबू नहीं। जिसके दर जाता वहीं ठोकर खाता, पता नहीं इस दर पर कितनी देर टिकेगा। सोनिया को मुकेश से खूब बातें करनी है, बहुत कुछ पूछना है। त्रिवेदी जी ने सोनिया के साथ ससुर की तरह ही नहीं बल्कि एक दोस्त की तरह ही पेश आते थे। लड़कियों के प्रति वे नरम रहते थे। वे जब भी लंदन आते तो सोनिया भारत जाती तो दोनों बिछड़े दोस्त की तरह खूब बातें करते। हर बात पर वे सोनिया की सलाह लेते। बहू पर उनके लिए वह सोनिया बेटे की ही थी। सुमन भी पार-, पारंपरिक सास जैसी नहीं थी, वह मानवीय और समझदार थी। कोई भी चीज़ खरीदती, साड़ी हो या गहना, तो एक ही कीमत की दो चीज़ें लाती। नीलू जब शादी करके चली गई तो उन्होंने सोनिया को ही नीलू का स्थान दे दिया। सोनिया के भाग्य को देखकर उसकी बहनें अंदर ही अंदर चिढ़ती थी। उसकी बड़ी बहन पूनम ने एक बार उससे कहा था, सोनिया बेटी तो बेटी ही होती है, पर बहू बहू तुम कानपुर में रहती कहाँ हो, दो दिन के लिए आती हो फिर चली जाती हो, इसलिए तुम्हारी सास बेटी के घर सब कुछ पहुंचाती होगी। ये बातें सुनकर सोनिया दीदी की अज्ञानता पर मन ही मन हंसती थी और बोलती, दीदी मेरे सास ससुर साक्षात पार्वती परमेश्वर की तरह हैं, तुम्हारे सास ससुर जैसे नहीं हैं। मुझे कभी भी बहू होने की नज़र से नहीं देखा, अपनी बेटी ही माना है। मुझे नीलू दीदी से ज़्यादा प्यार करते हैं, उतने अच्छे ससुर अब नहीं रहे। वेदांत की भाषा बोलकर वह मुकेश को सांत्वना दे रही थी, पर खुद अंदर से तड़प रही थी। उसके अंदर दुख भरा हुआ था। पैर में चोट आने की वजह से वह अस्पताल में भर्ती हो गई थी और भारत जा नहीं पाई। अगर अन्य कोई बीमारी होती तो उसकी परवाह किए बिना पिताजी के अंतिम दर्शन करने जरूर जाती। मुकेश भी अब लौट आया है। बेचारी माँ जी अकेली पड़ गई होंगी, उनके साथ रहने के लिए मुझे पता नहीं कब जाना होगा।
यही सब सोचती सोचती सोनिया खाना बना रही थी। पिछले तीन हफ्तों से भारत से मुकेश जब तब फोन कर लिया करता था, पर कोई भी संदेश स्पष्ट नहीं होता। टूटे फूटे वाक्य, बीच बीच में फोन काट देना, बातों को रोक देना, बस ऐसे ही चलता। जिस घर में मृत्यु हुई हो वहाँ का मनोभाव कुछ अलग ही होता है। इसके अलावा मुकेश अन्य लड़कों जैसा नहीं था। उसे माँ बाप से बेहद लगाव था, इसलिए वह बहुत ज़्यादा अपसेट हुआ था। सोनिया अपने पति को अच्छी तरह जानती थी। उसने मुकेश से ज़्यादा प्रश्न नहीं किए। मुकेश के घर लौटने के बाद वह सारी कहानी सुनना चाहती थी। वो अमृतसर का ट्रिप, वो छः हज़ार पाउंड सबके बारे में पूछना चाहती थी। मुकेश चुपचाप बैठा था। सोनिया ने किचन में एक शेल्फ पर भगवान के सारे चित्र रखे थे। मुकेश की नज़र वहीं टिकी थी। सोनिया ने लक्ष्मी पूजा की थी। भगवान के चित्रों पर चढ़ाए फूल, थाली में पूजा की सामग्री आदि उसकी भक्ति और धर्म की में अटूट विश्वास को दर्शा रहे थे। सोनिया ने रसोई में एक पंचांग भी लटका रखा था, जिससे उसको तीज त्योहार का पता लग चल सके। हॉल में टीवी के ऊपर उन दोनों का फोटो रखा है। सेहरा बांधे राजकुमार जैसा मुकेश का फोटो और घूंघट की ओट में शर्म से झुकी सोनिया का फोटो। म्यूजिक सेट पर भी दोनों के बचपन के फोटो थे। खोया हुआ सा मुकेश अपने आप से पूछ रहा था, मैं कौन हूँ? खाना तैयार है, प्लीज टेबल पर थालियां लगा दीजिए। सोनिया की आवाज़ सुनकर मुकेश इस दुनिया में लौट आया। थालियां लगाना मुकेश की ही ड्यूटी थी। वह उठा और यांत्रिक रूप से थालियां लगाने लगा। इतनी गहरी सोच में क्या बात है, आसमान तो नहीं फटा जा रहा? सोनिया ने मुकेश को बातों में लगाने की कोशिश की। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मेरे मायके से कौन कौन आया था? माँ और पिताजी तो जरूर आए होंगे। मेरी बहनों में से कौन आई थी? सभी आए थे। नीलू दीदी को तो बहुत दुख हुआ होगा। मैं रोज उनसे फ़ोन पर बात करती थी। आप तो मिलते ही नहीं थे। हाँ, मैंने सोचा था कि आप पिताजी के फ़ोटो एनलार्ज करवा कर लाएंगे, लाए क्यों नहीं? अरे भूल गया। मुकेश का मन कह रहा था जिसका फ़ोटो मन में बसा हो उसके फ़ोटो को एनलार्ज करने की क्या ज़रूरत है। माँ जी कैसी हैं? अकेली पड़ गई होंगी उस बड़े घर में, पता नहीं कैसे रहेंगी, सोचने से भी डर लगता है। पता नहीं, माँ जी थोड़े दिनों के लिए नीलू दीदी के घर में रहने के लिए भी नहीं मानेंगी। उनकी आदत मैं अच्छी तरह जानती हूँ। अरे आप तो उनके लाडले हैं, आप ही उनको ज़बरदस्ती कुछ दिन यहाँ के लिए यहाँ ले आइए। उनके आने से घर घर भरा भरा रहेगा। आपने उन्हें आने के लिए कहा या नहीं? मुकेश ने कोई जवाब नहीं दिया। खाना ख़त्म करके उठ गया। सोनिया को समझ में नहीं आया कि मुकेश को क्या हो गया है। पहले कभी उसने इस तरह व्यवहार नहीं किया। मुकेश एक किताब लेकर बैठ गया। खाना खाने के बाद वह किताब लिए लेटा था। उसने किताब हाथ में सिर्फ पकड़ रखी थी, पढ़ नहीं रहा था। उसका मन कहीं और भटक रहा था। काम खत्म करके सोनिया कमरे में आई। शर्मीली मोहक हंसी हंसते हुए वह मुकेश से सटकर बैठी और पूछा, क्या इरादा है?
सोनिया, मैं तुम्हें एक सच्चाई बताना चाहता हूँ। इसको सुनने के बाद तुम जैसा ठीक समझो वैसा कर सकती हो। हाँ बताइए, बात क्या है? एक ही सांस में मुकेश ने पिछले बीस दिनों में घटी सारी घटनाएं सुना डाली। सोनिया का चेहरा सफेद पड़ गया। उसे अपने कानों पर ही विश्वास नहीं हुआ। मुकेश आके बोला, सोनिया, मैंने तुमसे कोई बात नहीं छुपाई। अब तक मैं खुद इस सच्चाई से अनजान था। मुझे मुझे भी ये सब बातें अभी पता चली, मैंने तुम्हें बताई। तुम अब जान गई हो कि मैं भारतीय नहीं हूँ, रेड इंडियन हूँ। मेरी जात, कुल, धर्म सब अलग है। मैं एक परदेसी हूँ, एक जंगली जनजाति के नीचे कुल का। क्या अब भी तुम मेरी पत्नी बनकर रहना पसंद करोगी? तुम आराम से बैठकर सोच लो, तुम्हें जो मंजूर होगा वही मुझे भी मंजूर होगा। हाँ, अब चूंकि मैं त्रिवेदी जी का असली बेटा नहीं हूँ, मैं उनकी संपत्ति को हाथ भी नहीं लगाऊंगा, एक फूटी कौड़ी भी नहीं लूंगा। हम लोग पहले की तरह अमीरी का सुख अब भोग नहीं सकते। मैं अब एक बहुत साधारण आदमी हूँ, मुझे ही अपने अस्तित्व का ठीक से पता नहीं। सोनिया, ठंडे दिमाग से सोचो, तुम्हारा जो भी निर्णय होगा बिना हिचक मुझे बताओ। तकिया और चादर लेकर मुकेश हॉल में चला गया। वहीं सोफे पर लेट गया ताकि अकेली बैठकर सोनिया तर्क वितर्क सहित ठीक से सोच पाए। मैं वहां रहूंगा तो उसे दिक्कत हो सकती है। मेरी जीवन संगनी है, उसे सोचने की आज़ादी देना मेरा कर्तव्य है। सोनिया को एकदम जैसे बिजली का करंट लग गया। उसे इस सच्चाई पर विश्वास नहीं हो रहा था कि उसके पिताजी ने उसके खानदान को देखकर, जाति बरादरी को देखकर शादी की थी। अच्छे कुल के ब्राह्मण हैं, ऐसा ही सोचा था। अब ना तो वह ब्राह्मण है ना पंजाबी, वह तो इस देश का ही नहीं, कोई जंगली कबीले के कुल का है। उसके सामने रेड इंडियन की छवि दिखाई दी। हाथ में भाला, सिर पर पंख सजाए, मुंह पर भड़कीले रंग पोतकर नाचते लोग। उसने सुना है, फिल्मों में देखा है। मेरा पति इनमें से एक है, यह सोचने पर भी शरीर कांप जाता है। वे लोग मांसाहारी नहीं, नरभक्षक भी होते हैं। ऐसे कुल के आदमी से मैंने शादी की। सोनिया के शरीर से पसीना छूटने लगा। दूसरे ही क्षण उसकी आंखों के सामने एक और दृश्य आया। रेशम की धोती पहने गंगा के तीर पर संध्या वंदन करता मुकेश का चेहरा। वह असली ब्राह्मण है। पूजा करते समय उसके चेहरे पर जो तेजस्विता दिखाई देती है वही साक्षी है। उसके गुण, उसके आचरण बताते हैं कि वह ब्राह्मण है। पर यह रेड इंडियन, इसमें से असली मुकेश कौन सा है? सोनिया का विवाह धार्मिक विधि विधान से हुआ था। त्रिवेदी जी का स्टेटस देखकर ही सोनिया के पिताजी लड़की देने के लिए राजी भी हुए। सोनिया का भाग्य देखकर उसकी बहनें जलती थी। सोनिया को भी अपने ससुर के स्टेटस पर गर्व और गौरव दोनों था। उस संपत्ति को मुकेश ने अब ठुकरा दिया, यानी अब वह अमीरी नहीं रही। अपनों के बीच हमारा क्या हाल होगा? सारी जिंदगी कमाने पर भी इतनी संपत्ति नहीं जोड़ पाएंगे। इस संपत्ति को ठुकराने से पहले मुकेश एक बार पूछ तो लिया था। उस क्षण उसे गुस्सा आया।
लेकिन थोड़ी देर और सोचने के बाद उसे मालूम हुआ कि अहम और अभिमान तथा स्वयं और स्वाभिमान में कितना फर्क होता है। तब उसे लगा कि मुकेश ने जो कुछ किया ठीक ही किया। उस संपत्ति से हमें कभी सुख नहीं मिल सकता, वह हमारे जीवन को दुखमय बना देगा। मुकेश अपने पिताजी की तरह था। कृतज्ञता को जताने के लिए त्रिवेदी जी ने सारी संपत्ति बेटे के नाम लिख दी थी। उत्तराधिकार को संपत्ति से नहीं नापा जाता। यही अगर मापदंड ही तो एक पैसा भी नहीं चाहिए। मुकेश ने यह निर्लिप्त भावना अपने पिताजी से ही तो अर्जित की थी। अब सवाल यह है कि सोनिया को क्या निर्णय लेना चाहिए। गौर से देखा जाए तो मुकेश ने आज तक पति के कर्तव्य को निभाने में कोई कमी नहीं की। सोनिया के लिए उसने स्नेह, अनुराग और प्रेम की गंगा बहा दी थी। सत्य की राह पर ही चला वह। उसे अपने अतीत के बारे में खुद नहीं पता था, और पता होता तो बताता जरूर, छिपाता नहीं जैसे अभी बताया, तब भी बता देता। इसमें इसकी क्या गलती। मुकेश का मानना था कि पति पत्नी के बीच कोई राज नहीं होना चाहिए। यदि वंश की जड़ें ही खोजने चले तो मुझे खुद नहीं मालूम कि हमारे वंश का मूल कहाँ है, कहाँ से शुरू होता है। अगर दुर्भाग्यवश सोनिया का मूल वैसा होता तो क्या मुकेश उसे छोड़ देता? हरगिज नहीं। इसलिए बड़े बुजुर्ग कहते हैं, नदी का और ऋषि का मूल ढूंढना नहीं चाहिए, अर्थात वंश का मूल नहीं देखा जाता। कुछ भी हो, शादी के समय मुकेश जो था अब भी वही है। वह ब्राह्मण ही है, उसके मूल से मेरा क्या लेना देना, मैं उसी के साथ रहूंगी। मुकेश वैसे ही घायल हो चुका है, उसे सहारे की, सहभागिता की जरूरत है। मैं उसका साथ दूंगी, उसके जीवन साथी बनकर रहूंगी। सोनिया सो गई। सुबह सोनिया चाय लेकर आई, सोफे पर बैठकर मुकेश के कंधे पर हाथ रखकर बोली, मैं आपकी जीवन संगनी हूँ। क्या इतने कमजोर होते हैं? हमारा साथ जन्मों का है, वंशों का नहीं। आप जिस किसी के भी बेटे हो, मेरे लिए तो मेरे पति हैं, मेरे प्राणाधार हैं। मुकेश के मन का बोझ हल्का हो गया। उसने एहसान भरी नजरों से सोनिया को देखा और उसका हाथ कसकर पकड़ लिया। ऑफिस पहुंचते ही उसके सहयोगियों ने अपना शोक व्यक्त किया। मुकेश ने सभी के प्रति आभार जताया। फिर मुकेश अपने बॉस डेविड से मिलने गया। उसने सीधे पूछा, मिस्टर डेविड, क्या तुम मुझे पहले अमेरिका का फिर भारत का असाइनमेंट दे सकते हो? हाँ हाँ, क्यों नहीं, हम लोग एक प्रोग्राम बना रहे हैं। भारतीय सॉफ्टवेयर इंजीनियर आजकल अमेरिका में आकर्षित हैं, उनके जीवन चित्रण का प्रोग्राम। मैं चाहता हूँ कि तुम इस काम को करो, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। करोगे? हाँ, जरूर करूँगा। रात में मुकेश ने इस काम के बारे में सोनिया को बताया। वह ज़्यादा ही उत्सुक हो गया था। वह बोला, सोनिया तुम भी चलो, तुमने भी अमेरिका देखा नहीं, दोनों घूम आएंगे। सोनिया बोली, अभी नहीं, आप अकेले जाइए, मैं जानती हूँ कि आप क्यों जा रहे हैं, आप अपने बड़े भाई साहब को ढूंढने जा रहे हैं। तुम्हें कैसे पता चला? आपको दो वर्षों से जानती हूँ। देखिए मेरी एक बात सुनिए, भूसे के डेर में से सुई की खोज बंद कीजिए। अमेरिका को आपने क्या मिर्जापुर समझ रखा है कि एक दो से पूछेंगे तो पता लग जाएगा। जिस प्राणी को कभी देखा नहीं उसके प्रति लगाव कैसा? वैसी बात नहीं है।
रुपिंदर को इतने साल बाद देखने पर वो भी मुझे पराया नहीं दिखी। सोनिया, तुम नहीं समझोगी ये सब। मुझे अपने बड़े भाई का पता लगाना है। तो मैं नहीं जाऊंगी, बेकार में खर्च ही बढ़ेगा। सोनिया का इशारा था कि अब से संभल कर चलना चाहिए। हम पहले जैसे नहीं रहे। पहले जैसा होता तो पिताजी को एक फ़ोन घुमा देना ही काफ़ी होता, पर अब ऐसा नहीं है। नई परिस्थिति में ढलने के लिए थोड़ा समय चाहिए। गरीबी से अमीरी में कदम रखना बहुत ही सुखद अनुभव है और यदि इसके विपरीत हुआ तो बहुत कष्टदायक होता है।